हमारे शास्त्रों में एक चीज पर बड़ा जोर दिया गया है, गौदान कीजिए, कन्यादान कीजिए, ये सबसे बड़े दान माने जाते हैं। लेकिन आज की दुनिया में एक चीज है जिसे महादान कहा जाता है, रक्त महादान। जी हाँ, मैं बात करने वाली हूँ Blood donation के बारे में। तो क्या नुकसान होते हैं, क्या फायदे होते हैं, क्या आपको करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, कितनी एज में करना चाहिए, सारी डिटेल हम कवर करेंगे। वीडियो का एंड तक देखिएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं। जब भी किसी इंसान को ब्लड की जरूरत होती है तो वो कोशिश करता है अपने रिश्तेदार, अपने खास लोगों से ब्लड लेने की, पर जरूरी नहीं है कि हमेशा हर किसी के पास लोग अवेलेबल हों और उसको सही टाइम पे ब्लड मिल सके। बात अगर इंडिया की की जाए तो यहाँ पर 38% लोगों को ब्लड की बहुत ज़रूरत होती है और उन्हें टाइम पर ब्लड नहीं मिलता है। 20% लोग ऐसे हैं जिन्हें ब्लड ना मिलने की वजह से गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ता है और कभी-कभी जान तक चली जाती है। तो पहले के टाइम की अपेक्षा अभी काफी अच्छा है। आज की जनरेशन के लोग, आज का जो यूथ है वो समझदार है, युवा पीढ़ी दान करती है ब्लड का, तो ये चीज काफी अच्छी है। बट लोगों में ना कुछ चीजें मिथ है, मतलब कुछ उनकी जो माइंडसेट में एक चीज सेट हो गई है कि अगर Blood donation किया तो हम कमजोर हो जाएंगे, हम बीमार हो जाएंगे। तो उन चीजों के बारे में बात करते हैं। पहले सबसे पहले बात करेंगे कि क्या आपको ब्लड को अपने डोनेट करने से परेशानियां होती हैं। तो कई सारे लोग ये चीज कहते हैं कि आपको कैंसर हो सकता है, आपको कमजोरी हो सकती है, आप चिड़चिड़े हो सकते हो, आपका माइंड डिप्रेस हो सकता है, या आपको लॉन्ग टाइम के लिए कोई प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर आपको इन्फेक्शन हो सकता है। तो जो रिसर्च है वो क्या कहते हैं, मेडिकल क्या कहता है इस बारे में और साइंस क्या कहता है। तो साइंस इसके बारे में एक ही चीज कहता है, मेडिकल और जितनी भी रिसर्च आज तक किए गए हैं कि इस तरह की कोई भी परेशानी Blood donation के बाद नहीं होती है। अब बात कर लेते हैं फायदों के बारे में। तो रक्तदान करने से ना केवल आपको फायदा हो रहा है बल्कि आप किसी की जिंदगी बचा रहे हो। फायदों की अगर बात की जाए तो Blood donation करने से आपका जो ब्लड है वो पतला हो जाता है, जिसकी वजह से रक्त के थक्के नहीं बनते और हार्ट अटैक जैसी प्रॉब्लम्स आपको नहीं देखनी पड़ती, साथ ही हार्ट ब्लॉकेज भी नहीं होते हैं। तो लाइफ में कभी भी आपको रिंग विंग डलवाने की जरूरत नहीं पड़ती है। अगर आपके आयरन की बात की जाए तो बॉडी में जब भी आयरन का लेवल बढ़ जाता है, लिवर पर उसका बहुत ज्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है। तो अगर आप टाइम टू टाइम या थोड़े टाइम बाद गैप दे दे करके आप Blood donation करते हैं तो आपके ब्लड में आयरन की जो मात्रा है वो लिमिटेड रहेगी, जिससे आपका लिवर हेल्दी बना रहेगा। संक्रमण की अगर बात की जाए तो जहां पर आप Blood donation करने जाते हैं वहां हाइजीन का बहुत ज्यादा ध्यान रखा जाता है, तो किसी भी इन्फेक्शन के कहीं भी कोई भी चांसेस नहीं बनते हैं। ये चीज लोगों ने अपने माइंड में बहुत गलत बिठा रखी है।
बात करते हैं एनर्जी की, तो Blood donation करने के बाद थोड़े टाइम बाद लोगों को बहुत अच्छी एनर्जी फील होती है, क्योंकि आपकी बॉडी में जो लाल रक्त कणिकाएं हैं निकल जाने के बाद उनकी जो बनने की प्रक्रिया है वो बहुत ज्यादा फास्ट हो जाती है और जो लाल रक्त कणिकाएं यानी कि जो नया खून आपके शरीर में बनता है वो बीमारियों से लड़ने में ज्यादा सक्षम होता है। तो है ना फायदे का सौदा। जो लोग अपना वेट कम करना चाहते हैं और बेली फैट को खत्म करना चाहते हैं या घटाना चाहते हैं वो Blood donation कर सकते हैं। इससे आपका जो वेट है वो काफी हद तक कंट्रोल में आ जाता है। आपका जो ब्लड होता है उसमें तीन चीजें होती हैं, प्लाज्मा, प्लेटलेट्स और रेड ब्लड सेल्स। तो इन तीनों चीजों को अलग करके तीन अलग-अलग लोगों की जरूरत पूरी की जा सकती है एक पर्सन के ब्लड से। एक रिसर्च में ये भी बताया गया था कि जब भी हम Blood donation करते हैं तो ना केवल हमारी बॉडी के लिए अच्छा होता है बल्कि हमारी ये मेंटल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है और इसे करने से बहुत अच्छा फील होता है, रिलैक्स फील होता है। ये बात और है कि Blood donation करने के जस्ट बाद आपको चक्कर आ सकते हैं, घबराहट हो सकती है, वीकनेस हो सकती है, क्योंकि इसे पूरा होने में थोड़ा टाइम लगता है। तीन महीने के अंतराल में आप Blood donation कर सकते हो, क्योंकि तीन महीने में आपका जो शरीर है वो पूरी तरह से ब्लड को रिकवर कर लेता है और साथ ही आपकी बॉडी में ब्लड बनने की जो क्रिया होती है वो बहुत बहुत तेज हो जाती है, जिससे आपके शरीर में खून जल्दी जल्दी बनने लगता है। जो भी पर्सन 18 साल से ऊपर और 45 से कम का है वो आराम से अपना Blood donation कर सकता है। जब भी आप Blood donation करने जाते हैं, डॉक्टर साहब से जो भी डिटेल पूछते हैं उसे आप सही सही बताएं और ब्लड अपना डोनेट करके किसी की जान जरूर बचाएं। बात अगर फीमेल्स की की जाए तो फीमेल्स भी ब्लड डोनेट कर सकती हैं, लेकिन पीरियड्स, प्रेगनेंसी और जो लेडीज बच्चों को फीडिंग कराती हैं उनको Blood donation कर, ना करने की सलाह दी जाती है। तो ये थी Blood donation को लेकर के कुछ खास बातें। अगर कोई भी बात रह गई हो तो कमेंट सेक्शन में आप जरूर लिख दीजिएगा। मैंने कोशिश की है पूरी डिटेल कवर करने की। और हाँ, अगर आपकी लाइफ में जरा सी भी कोई प्रॉब्लम चल रही है ना तो खबरी App पे मुझे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि मैं हर रोज लेकर आती हूँ वहां पर लेटेस्ट ऑडियोज और अपने मन की बातें। साथ ही इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। आपका कोई पर्सनल क्वेश्चन है तो आप मुझे वहां पर लिख भी सकते हैं। सब चीजों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भरे पड़े हैं, आपका इंतजार कर रहे हैं, जल्दी से जाइए और चेक कीजिए। पसंद आए वीडियो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay healthy, take care, bye bye.